जय हिंद दोस्तों, Career Action Center में आपका स्वागत है। तो बताइए आप लोग कैसे हैं? तो हमें उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे और सभी की तैयारी अच्छी तरह से चल रही होगी। तो आज का हम इस वीडियो में साइंस का कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट Objective Question लाएं जो कि आप लोग के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। तो आप लोग वीडियो को कंटिन्यू करते रहिएगा। यदि आप लोग को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लोग लाइक जरूर कीजिएगा। तो हमारा क्वेश्चन है कि एक मीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की क्षमता होगी। तो उत्तल लेंस जो देता है प्लस में देता है, क्या में देता है? तो प्लस में देता है। तो वन डी होगा आपका आंसर, वन डी, ठीक है। Option number B, option number B is correct होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, अगला क्वेश्चन है आप लोगों को कि मानव नेत्र के लिए निकट, सॉरी, मानव नेत्र के लिए दृष्टि का अस्थायित्व होता है, अस्थायित्व होता है तो आप बोलेगा वन बटा सोलह सेकेंड, वन बटा सोलह सेकेंड, ठीक है, वन बटा सोलह सेकेंड। चलिए अगला क्वेश्चन है कि किसी दृष्टि दोष के निवारण के लिए अवतल लेंस का प्रयोग होता है, बताइए आप लोग। तो आप लोग बोलेगा निकट दृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष, ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन है आप लोग को कि दूर दूर दृष्टि वाले मनुष्य के चश्मे में होता है, दूर दृष्टि वाले मनुष्य के चश्मे में होता है, तो आप लोग बोलेगा उत्तल लेंस, उत्तल लेंस, ऑप्शन नंबर बी। चलिए आपका अगला क्वेश्चन है कि लघु पथन के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान, विद्युत धारा का मान जो होता है बहुत अधिक बढ़ जाता है, बहुत अधिक बढ़ जाता है, ऑप्शन नंबर सी होगा। यदि आप लोग ये वाला पीडीएफ चाहते हैं तो हमारा टेलीग्राम चैनल जाकर जरूर ज्वाइन कीजिए। आपका अगला क्वेश्चन है गोबर गैस एक प्रकार की है, गोबर गैस एक प्रकार की है, तो आप लोग बोलिएगा biogas, option number B, biogas, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि कैगा नाभिकीय विद्युत संयंत्र किस राज्य में है? कैगा नाभिकीय विद्युत संयंत्र किस राज्य में है? तो आप लोग बोलिएगा कर्नाटक में है। कहाँ है? कर्नाटक में, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है आप लोग को कि किसी वस्तु का आवर्धित प्रतिबिंब बनता है, किसी वस्तु का आवर्धित प्रतिबिंब बनता है, तो आप लोग बोलेगा अवतल दर्पण से, अवतल दर्पण से, option number A, option number A is correct होगा, अवतल दर्पण, ठीक है जी। अगला नौ नंबर क्वेश्चन है कि हजामत बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है, हजामत बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है, तो आप लोग बोलेगा अवतल दर्पण, अवतल दर्पण, ऑप्शन नंबर बी, अवतल दर्पण, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। अभी तक आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को आप लोग लाइक जरूर कीजिएगा, और यदि हमारे चैनल पे नए होंगे तो चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आपका क्वेश्चन है कि दस नंबर निकट दृष्टि दोष में किस लेंस का उपयोग होता है, निकट दृष्टि दोष में किस लेंस का उपयोग होता है, तो आप लोग बोलिएगा उत्तल लेंस, उत्तल लेंस, ऑप्शन नंबर ए।
अगला क्वेश्चन है कि लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक क्या होता है? तो लेंस का सब, लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक होता है डाईऑप्टर, ठीक है, डाईऑप्टर। अगला क्वेश्चन है आप लोग को कि प्रकाश के किरणों के समूह को कहते हैं, प्रकाश के किरणों के समूह को क्या कहते हैं? तो हम लोग बोलेंगे कि किरण पुंज, option number B, option number B is correct होगा, ठीक है। तेरह नंबर क्वेश्चन है, किसी माध्यम में छोटे छोटे कणों के निलंबन को कहा जाता है। बताइए आप लोग, किसी माध्यम में छोटे छोटे कणों को निलंबन को कहा जाता है, तो आप बोलिएगा colloid, option number A, option number A होगा कोलाइड, ठीक है जी। अगला क्वेश्चन है, मानक शरीर की प्रतिरोधक होता है, मानक शरीर की प्रतिरोधक कितना होता है? तो आप लोग बोलिएगा 200 से 300 ओम तक, 200 से 300 ओम तक, ठीक है, और 200 से 300 ओम तक। चलिए अगला क्वेश्चन है कि किसी बल्ब में 220 वोल्ट पर 2 एम्पेयर की धारा प्रवाहित होती है तो फिलामेंट का प्रतिरोध होगा, फिलामेंट का प्रतिरोध होगा 110 ओम, 110 ओम, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। जैसे देखिए 220 से भागा कर देना है 2 में तो आएगा 110 ओम, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आप लोग को, एक मिनट, अगला क्वेश्चन है आप लोग को कि आर ओम प्रतिरोध वाले एन प्रतिरोधों को समानांतर क्रम में जोड़ने पर तुल्य प्रतिरोध होगा, तुल्य प्रतिरोध होगा तो आर बटा एन होगा, आर बटा N, option number A R बटा एन होगा, ठीक है जी। अगला क्वेश्चन है कि ओम के नियम निहित है, ओम के नियम निहित है, तो बताइए आप लोग, तो आप लोग बोलिएगा भी बराबर I R, भी बराबर I R, भी बराबर I R, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि विद्युत धारा की प्रबलता का एस आई मात्रक है, विद्युत धारा की प्रबलता का एस आई मात्रक है, तो आप लोग बोलिएगा ampere, ampere, option number A ampere, ठीक है। अगला विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को कहते हैं, विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को हम लोग क्या बोलते हैं? तो आप लोग बोलिएगा जनित्र, ऑप्शन नंबर ए, आप लोग बोलिएगा ऑप्शन नंबर ए होगा जनित्र, ठीक है। अगला है कि निर्गत किरण एवं अभिलंब के बीच के कोण को कहते हैं, तो आप बोलेंगे निर्गत कोण, निर्गत कोण, ठीक है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, धारा मापने को यंत्र को कहते हैं, धारा मापने के यंत्र को कहते हैं, बताइए आप लोग, तो आप लोग बोलिएगा ammeter, option number A is correct होगा, अमीटर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आप लोग को कि डायनेमो से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है, डायनेमो से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है, तो आप लोग का पहला ऑप्शन है दिष्ट धारा, ऑप्शन बी प्रतिवर्ती धारा, ऑप्शन सी दोनों धाराएं, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आप लोग बोलिएगा दोनों धाराएं, option number C, option number C दोनों धाराएं, ठीक है जी। अगला क्वेश्चन है आवेश का मात्रक है, आवेश का मात्रक है, तो पहला ऑप्शन है coulomb, option B watt, option C ampere, option D volt. तो आप लोग बोलिएगा coulomb, option number A coulomb, ठीक है जी, कूलाम। अगला क्वेश्चन है कि नाभिकीय ना, नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है, नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है, तो आपका पहला ऑप्शन है नाभिकीय ऊर्जा, ऑप्शन बी है सौर ऊर्जा, ऑप्शन सी है कोयले से प्राप्त ऊर्जा, ऑप्शन डी है प्राकृतिक गैस ऊर्जा। तो आप लोग बोलिएगा सौर ऊर्जा, सौर ऊर्जा, ऑप्शन नंबर बी सौर ऊर्जा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, एक साधारण प्रिज्म कितने सतहों से घिरा होता है? ये वाला आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि इसका आंसर क्या होगा। हमें उम्मीद है कि आप लोग को ये बात पता होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि विद्युत बल्ब के फिलामेंट किस तत्व का उपयोग होता है, बताइए आप लोग। तो आप लोग बोलेगा टंगस्टन का, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए होगा टंगस्टन। आपका अगला क्वेश्चन है कि अभिनेत्र लेंस फोकस दूरी में परिवर्तित किया जाता है, बताइए आप लोग। तो पहला ऑप्शन है पुतली द्वारा, दृष्टि पटल द्वारा, पक्ष्माभी मांसपेशियां द्वारा, परितारिका द्वारा। तो आप लोग बोलिएगा पक्ष्माभी मांसपेशियां द्वारा, पंचमाभी, पंचमाभी मांसपेशियां द्वारा, option number C, option number C, ठीक है। अगला क्वेश्चन है अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है कि अवक्षेपण अभिक्रिया से किस प्रकार का लवण प्राप्त होता है? अवक्षेपण अभिक्रिया से किस प्रकार का लवण प्राप्त होता है? तो आप लोग बोलेगा आविलय, आविलय, option number B, option number B होगा आविलय, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है आप लोग को, अगला क्वेश्चन है बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या है? बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या है? तो आप लोग का पहला ऑप्शन है sodium carbonate, sodium hydrogen carbonate, calcium carbonate, calcium hydrogen carbonate. तो आप लोग का आंसर होगा sodium hydrogen carbonate, sodium hydrogen carbo, sodium hydrogen carbonate. आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि केमिस्ट्री में हमें इस, इसको किस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है, तो आप लोग जरूर बताइएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है तीस नंबर क्वेश्चन है कि अयस्क से धातु के निष्कर्षण तथा उसका परिष्करण कर उपयोगी बनाने के प्रक्रम को क्या कहते हैं? प्रक्रम को क्या कहते हैं? तो आप लोग बोलेगा धातु कर्म, धातु कर्म, option number B, option number B is correct होगा, धातु कर्म। तो आप लोग अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को आप लोग लाइक जरूर कीजिएगा, और यदि हमारे चैनल पे नए होंगे तो चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है आप लोग को कि साग सब्जी को विघटित होकर कंपोस्ट बनाना किस अभिक्रिया का उदाहरण है, बताइए आप लोग। तो आपका पहला ऑप्शन है ऊष्मा शोषी, ऑप्शन बी है ऊष्मा क्षेपी, ऑप्शन सी है उभयगामी, ऑप्शन डी है प्रतिस्थापन। तो आप लोग बोलिएगा ऊष्मा क्षेपी, ऊष्मा क्षेपी, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है बत्तीस नंबर क्वेश्चन, निम्न में कौन सा उत्पाद लेड नाइट्रेट को गर्म करने पर किया जाता है, बताइए आप लोग। तो आपका पहला ऑप्शन है ओ टू, ऑप्शन बी है एन ओ टू, ऑप्शन सी है एन ओ टू और एन टू, ऑप्शन डी है एन ओ टू और ओ टू। तो आप लोग मारिएगा एन ओ टू और O two, option number D, option number D होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है निम्न में से कौन सही है, निम्न में से कौन सही है? तो आपका पहला ऑप्शन है N A two C O three into ten H sorry five H two O, ऑप्शन सी है N A two C O three into seven seven H two O, option B है N A two C O three into ten H two O. तो आप लोग सही मारिएगा option number B, option number B होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन विजातीय यौगिक है? निम्नलिखित में कौन विजातीय यौगिक है? तो आप लोग बोलिएगा plaster of Paris, plaster of Paris, option number D. अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से पीएच का मान कौन सा क्षारक विलयन का मान देता है? बताइए आप लोग। तो आप लोग बोलिएगा कि ऑप्शन डी यानी कि सात से ज़्यादा रहना चाहिए, सात से ज़्यादा रहना चाहिए, तो आपका आंसर होगा तेरह। चलिए अगला क्वेश्चन है कि सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन से विद्युत धारा प्रवाहित करने पर यह वियोजित होकर सोडियम ऑक्साइड बनता है, इस प्रक्रिया को कहते हैं, इस प्रक्रिया को हम लोग कहते हैं क्लोरोक्षार अभिक्रिया, क्लोरोक्षार अभिक्रिया, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा धातु, कौन सॉरी कौन सा अधातु कमरे के ताप पर द्रव होता है? बताइए आप लोग, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो आप लोग ध्यान रखिएगा। तो आप लोग बोलिएगा bromine, option number A, option number A होगा ब्रोमीन। अगला क्वेश्चन है आप लोग को सीसा और टीन की मिश्र धातु को कहते हैं, सीसा और टीन की मिश्र धातु को कहते हैं, तो आप बोलेगा solder, option number A solder, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसे चाकू से काटा जा सकता है? तो आप लोग बोलेगा lithium, option number A is correct होगा। तो इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन है कि एथिलीन में कार्बन, एथिलीन में कार्बन कार्बन के बीच दो आबंध मौजूद हैं, जिनमें एक सिग्मा और एक पाई आबंध होता है, एक सिग्मा और एक पाई आबंध होता है, ठीक है। तो आप लोग चालीस में कितना सही किए जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और अभी तक आप लोग वीडियो को लाइक करना भूल गए तो वीडियो को आप लोग लाइक कीजिए, और हमारे चैनल पर नए होंगे तो चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।